हेलो फ्रेंड, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel all in one में। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे जियोटेक्निकल इंजीनियरिंग के यूनिट वन के न्यूमेरिकल्स के बारे में। फ्रेंड, वीडियो का जो पार्ट वन था उसको हम पहले ही अपने चैनल पर अपलोड कर चुके हैं। आज हमारी वीडियो का पार्ट टू है जो यूनिट वन के, जिसमें हम सारे न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड, पार्ट वन और पार्ट टू अगर आप यूनिट वन के देख लेते हैं दोनों न्यूमेरिकल वाली वीडियोज़, तो ए के टी यू की क्वेश्चन एग्जाम में आपके जो भी न्यूमेरिकल आएंगे उसको आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं जी Geotechnical Engineering से रिलेटेड। तो देखो फ्रेंड, ये आपकी एक क्वेश्चन है 2017-18 में ए के टी यू में आया था। इसमें क्या कहता है, an oven dry soil sample of volume 250 C C, C C का मतलब समझते हैं cubic centimetre, weight 430 gram. The specific gravity of solid is 2.7. What is the water content where the soil becomes fully saturated without any change in volume? What will be the water content which will fully saturated the soil sample and also cause an increase in volume equal to 10% of the original dry volume? यानी कि इसमें देखिए आपका जो सॉइल का वॉल्यूम है वो भी दे रखा है, वेट भी दे रखा है और स्पेसिफिक ग्रेविटी भी दे, दे रखा है। और फ्रेंड इस पे आपको पूछ रहा है कि आप वाटर कंटेंट डिटरमाइन करिए। और फिर उसके बाद कह रहा है कि फिर से सॉइल का जब वॉल्यूम हमारा टेन परसेंट इंक्रीज हो जाता है उसके बाद भी आप जो सॉइल का वॉल्यूम जो वाटर कंटेंट है उसको डिटरमाइन करिए। ठीक है फ्रेंड, तो उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन समझ में आ रहा होगा। तो चलिए हम सॉल्यूशन की तरफ मूव करते हैं। तो देखो फ्रेंड, ये सॉल्यूशन है आपका। इसमें देखिए सबसे पहले कोई भी क्वेश्चन करने से पहले आपको वहाँ पर दर्शाना होगा जो गिवन डाटा दिया रहेगा उसको लिखना होगा। तो सबसे पहले आपका दिया था वॉल्यूम ऑफ जो सॉइल सैंपल था हमारा कितना था 250 क्यूबिक सेंटीमीटर, और वेट ऑफ सॉइल कितना था हमारा 430 ग्राम था। ठीक है, स्पेसिफिक ग्रेविटी आपकी दे रखी थी 2.7। ठीक है फ्रेंड, तो देखो एक बार क्या कह रहा था, जब आपकी जो ये जो जितनी वैल्यू इस वॉल्यूम पे एक बार आपको वाटर कंटेंट डिटरमाइन करना था और बोला था कि जब हमारा वॉल्यूम 10% इंक्रीज करे तब वाटर कंटेंट डिटरमाइन करिए। तो ठीक है फ्रेंड, तो चलिए हम देखते हैं कैसे वाटर कंटेंट डिटरमाइन करेंगे। तो देखिए सबसे पहले वाटर कंटेंट डिटरमाइन करने के लिए हमें वाइड रेशियो की वैल्यू पता रहनी चाहिए। ठीक है फ्रेंड, और स्पेसिफिक ग्रेविटी की वैल्यू हमें पता ही है। तो चलिए हम देखते हैं वाइड रेशियो निकालने के लिए हमें सबसे पहले ड्राई डेंसिटी निकालना होगा। ड्राई डेंसिटी का फॉर्मूला होता है हमारा weight per unit volume. Weight हमारा कितना दे रखा है, 430 ग्राम दे रखा है, और वॉल्यूम हमारा 250 क्यूबिक सेंटीमीटर दे रखा है। तो यहाँ से आप जब सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा आपका जो ड्राई डेंसिटी की वैल्यू आ जाएगी, आ, इसकी वैल्यू आ जाएगी फ्रेंड 1.7 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर। Then आप देखिए अब यहाँ से एक फॉर्मूला होता है हमारा ड्राई यूनिट वेट का, गामा डी इक्वल टू होता है G gamma W upon one plus E. यहाँ से हम इसकी सहायता से हम अपनी वाइड रेशियो की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पे हमने क्या एज्यूम कर लिया, जो हमारा यूनिट वेट ऑफ वाटर है उसको हमने वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब यूज कर लिया है। ठीक है फ्रेंड, जब आप यहाँ पे सारी वैल्यू देखिए रखेंगे तो आप यहाँ से इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं ई की वैल्यू। ठीक है, तो देखिए हमने क्या किया है, सबसे पहले अपना जी की वैल्यू हमारी कितनी है 2.7 है, वो रख लिया। गामा डब्ल्यू की वैल्यू हमने वन एज्यूम किया, वो रख लिया।
और ये जो हमारा गामा डी यानी ड्राई यूनिट वेट की वैल्यू यहाँ पे आई गई है फ्रेंड हमारी 1.72 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। तो हमने इसको रख करके यहाँ से ईजिली जब आप सॉल्व करेंगे तो आपकी वाइड रेशियो की वैल्यू आ जाएगी 0.57, ठीक है फ्रेंड। अब देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें किसके लिए वाटर कंटेंट निकालना है, सेचुरेटेड सॉइल के लिए, ठीक है। सेचुरेटेड सॉइल के केस में मैं आपको कल वाली वीडियो में ही अपने बता चुका था, जब हमारी सॉइल सेचुरेटेड हो वहाँ पे डिग्री ऑफ सेचुरेशन की वैल्यू वन होती है, ठीक है। तो यहाँ से एस की वैल्यू हमारी वन हो गई, वाइड रेशियो की वैल्यू हमारी पता ही है जीरो पॉइंट फाइव सेवन आई है। तो यहाँ से आप आसानी से वाटर कंटेंट की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो देखिए यहाँ से वाटर कंटेंट जब वैल्यू आप कैलकुलेट करेंगे तो आपकी आ जाएगी twenty one point one percent, ठीक है। और देखिए क्वेश्चन में अगर आप देखें तो यहाँ पे बोला है, देखिए देखिए what will the water content which will fully saturated the sample, वो तो हमने निकाल दिया जब हमारा सॉइल सैंपल फुली सेचुरेटेड हो तब हमारा वाटर कंटेंट पूछा था। और देखिए फ्रेंड यहाँ पे क्या कह रहा है, and also cause an increase in volume equal to ten percent, यानी हमारा वॉल्यूम है दस परसेंट इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो देखिए टेन पर जब टेन परसेंट हमारा वॉल्यूम इंक्रीज होगा, देखिए हमारा पहले वाला वॉल्यूम क्या था, टू फिफ्टी था, जब इसमें टेन परसेंट इंक्रीज यानी टेन परसेंट, ढाई सौ का टेन परसेंट आप कैसे कैलकुलेट करेंगे, two fifty upon hundred into ten, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ से जब आप कैलकुलेट करेंगे तो देखिए यहाँ से आपका जो इसका ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, दोनों को ऐड कर देंगे, दस परसेंट जो इंक्रीज हुआ और जो पहले वाला वॉल्यूम था दोनों को ऐड करेंगे तो यहाँ पे आपका आ जाएगा दो सौ पचहत्तर क्यूबिक सेंटीमीटर, ठीक है फ्रेंड। तो देखिए यहाँ से जब आपका नया वाला वॉल्यूम आ गया तो आप फिर से ड्राई यूनिट वेट जो पीछे आप ड्राई यूनिट वेट कैलकुलेट किए हैं गामा डी, उसी तरीके से यहाँ पे कैलकुलेट करना है जो हमारा नया वाला वॉल्यूम आया है उसके हिसाब से, ठीक है। तो वेट हम वही रखेंगे, हमारा गामा डी इक्वल टू होता ही है वेट पर यूनिट वॉल्यूम, तो वेट हमारा दे रखा था 430 ग्राम और वॉल्यूम हमारा 10 परसेंट इंक्रीज हो रहा था तो 275 हो गया, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ से आप कैलकुलेट करेंगे तो गामा डी की वैल्यू आपको आ जाएगी वन पॉइंट फाइव सिक्स थ्री, ठीक है। अब देखिए जब आप गामा डी कैलकुलेट करनी है वही प्रोसेस है फ्रेंड, आपका वाइड रेशियो फिर से निकालना पड़ेगा। तो एक फार्मूला मैं आपको पीछे ही बताया हूँ अभी, गामा डी इक्वल टू होता है G gamma W upon one plus E. वहाँ पे भी हमने गामा डब्लू की वैल्यू वन एज्यूम किया था, यहाँ पे भी वन एज्यूम करेंगे, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ पे देखिए जब आप वैल्यू रखेंगे तो यहाँ से ई की वैल्यू आप कैलकुलेट आसानी से कर सकते हैं। जब ई की वैल्यू आप कैलकुलेट करेंगे, ई यानी वाइड रेशियो, वाइड रेशियो की जब वैल्यू आप कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से कितनी आ गई आपकी जीरो पॉइंट सेवन थ्री, ठीक है। अब देखिए जब आपकी ई की भी वैल्यू कैलकुलेट हो गई तो अब आप जो हमारा नया वाला वॉल्यूम आया उसके लिए हम वाटर कंटेंट आसानी से डिटरमाइन कर सकते हैं। तो यहाँ से जब फ्रेंड आप कैलकुलेट करोगे तो यहाँ से आप फॉर्मूला लगा दोगे एस सी बराबर डब्ल्यू जी, ठीक है। इस फॉर्मूले में जब वैल्यू आप रखेंगे तो यहाँ से वाटर कंटेंट की वैल्यू आसानी से निकल आएगी। तो यहाँ से जब वाटर कंटेंट की वैल्यू निकालना होगा तो डब्ल्यू इक्वल टू हो जाएगा फ्रेंड एस सी अपॉन जी हो जाएगा, ठीक है। एस की वैल्यू हमें कितनी रखनी है, जब सेचुरेटेड सॉइल हो तो हम एस की वैल्यू वन रखते हैं हमेशा, ठीक है। ई की वैल्यू हमारी देखिए अभी पीछे हम यहाँ पे कैलकुलेट किए हैं कितनी है, zero point seven three, zero point seven three यहाँ पे रख दीजिए। देन जो जी की वैल्यू यानी हमारी स्पेसिफिक ग्रेविटी की वैल्यू कितनी आ रही थी पीछे 2.7 दे रखी थी। अब इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ से आपका वाटर कंटेंट का वैल्यू 0.2703 आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड, तो फ्रेंड अगर आप इसको परसेंटेज के टर्म में लिखना चाहें तो आपकी परसेंटेज कितनी आ जाएगी 27.03%। ठीक है, तो फ्रेंड उम्मीद करते हैं ये वाला क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। तो चलिए हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा a partially saturated sample from a borrow pit has nature natural moisture content of 15% यानी वाटर कंटेंट यहाँ पे दे रखा है 15% and bulk unit weight of 1.9 gram per cubic centimetre. और यहाँ पे गामा की भी वैल्यू हमारी कितनी दे रखी है 1.9 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर। ठीक है, the specific gravity of soil solid is 2.7 यानी स्पेसिफिक ग्रेविटी यानी जी की वैल्यू हमारी 2.7 दे रखी है। हमें डिटरमाइन क्या करने के लिए कह रहा है, determine the degree of saturation and void ratio, what will be the unit weight of sample on saturation. यानी कि देखिए यहाँ पे आपको क्या क्या पूछ रहा है, एक तो आपसे पूछ रहा है डिग्री ऑफ सेचुरेशन यानी कि यस की वैल्यू पूछ रहा है फ्रेंड आपसे, वाइड रेशियो यानी ई की वैल्यू पूछ रहा है, और आपका पूछ रहा है saturated unit weight gamma saturated. ठीक है, तो चलिए हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, देखते हैं आगे। तो देखिए फ्रेंड सबसे पहले हम गिवन डाटा लिख लेंगे। वाटर कंटेंट हमारा कितना दे रखा था, 15% दे रखा था फ्रेंड। ठीक है, 15% यानी 15% को जब आप पॉइंट के टर्म्स में लिखेंगे तो 15 को 100 से डिवाइड कर दोगे तो यहाँ पे आ जाएगा फ्रेंड आपका 0.15। ठीक है, तो यहाँ पे आपका है 0.15 आ गया। और बल्क यूनिट वेट यानी यूनिट वेट की वैल्यू हमारी दे रखी थी 1.9 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर, और स्पेसिफिक ग्रेविटी की वैल्यू हमारी 2.7 दे रखी थी। तो कुछ नहीं करना फ्रेंड, सबसे पहले आपको एक फॉर्मूला पता होगा एस सी बराबर डब्ल्यू जी, मैंने आपको कई बार बता चुका है पीछे। तो एक फॉर्मूला होता है आपका एस सी बराबर डब्ल्यू जी। यहाँ से आप आसानी से जो जब आपको जी की वैल्यू पता ही है, डब्ल्यू की वैल्यू पता ही, तो यहाँ से आप एस सी की वैल्यू आप कैलकुलेट कर लोगे तो एस सी की वैल्यू यहाँ से आपकी आ जाएगी 0.405। देन आपको फ्रेंड एक फॉर्मूला होता है हमारा यूनिट वेट, देखिए यहाँ पे बल्क यूनिट वेट यानी यूनिट वेट का फॉर्मूला होता है G plus S E upon one plus E into gamma W. ठीक है फ्रेंड, तो इसमें क्या करना है आपको सारी वैल्यूज पुट करनी है। ठीक है, तो देखो यहाँ से एस सी की वैल्यू कितनी आ गई थी हमारी 0.405, तो यहाँ से आपको एस सी की जगह पे 0.405 डायरेक्ट रख देना है। जी की वैल्यू आपको पता ही है 2.7 दे रखी है, और यूनिट वेट की वैल्यू आपको पता ही 1.9 दे रखी है, और यहाँ से तो आप आसानी से वाइड रेशियो की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड, जब वाइड रेशियो की वैल्यू आप कैलकुलेट करोगे तो कितनी आ जाएगी 0.634। ठीक है फ्रेंड, बस क्वेश्चन सारे सिंपल फ्रेंड, बस आपको कंसेप्ट समझने की जरूरत है। अगर आप फॉर्मूले समझ गए तो क्वेश्चन आसानी से कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ से जब आप वाइड रेशियो की वैल्यू कैलकुलेट कर लोगे तो वाइड रेशियो की वैल्यू आएगी हमारी 0.634। ठीक है, आप साथ ही साथ सॉल्व करते चलिए क्वेश्चन को, क्योंकि अगर आप एक बार स्टेप भूल जाएंगे तो फिर आपको क्वेश्चन को समझने में प्रॉब्लम आएगी। ठीक है फ्रेंड, तो देखो तो यहाँ तक तो आप फ्रेंड क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर सकते हो। तो देखिए एक फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, जब अब, अब, अब आपको यहाँ पे क्या निकालना है, डिग्री ऑफ सेचुरेशन। तो यहाँ से एस इक्वल टू हमारा डब्ल्यू जी होता ही है, ठीक है फ्रेंड, समझे। तो आपको किसकी वैल्यू निकालनी है, एस की वैल्यू, यानी डिग्री ऑफ सेचुरेशन की वैल्यू, यानी एस इक्वल टू क्या हो जाएगा, डब्ल्यू जी अपॉन ई। तो डब्ल्यू की वैल्यू, वाटर कंटेंट की वैल्यू आपको दे रखी है zero point one five, G की वैल्यू भी आपको पता ही है कितनी टू पॉइंट सेवन दे रखी है, वाइड रेशियो की वैल्यू आपको यहाँ से पता चली गई है। तो जब आप सॉल्व करोगे यहाँ से तो डिग्री ऑफ सेचुरेशन की वैल्यू आपको मिल जाएगी, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पे आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे डायरेक्ट एस ई बराबर डब्ल्यू एस ई बराबर डब्ल्यू जी जो आपका फॉर्मूला होता है यहाँ से आप आसानी से सॉल्व करते हो। जब यह डिग्री ऑफ सेचुरेशन की वैल्यू यहाँ से आप कैलकुलेट करना चाहेंगे तो हो जाएगा फॉर्मूला आपका W G upon E. W की वैल्यू आपको पता ही है जीरो पॉइंट वन फाइव रखेंगे और जी की वैल्यू आपको पता ही फ्रेंड टू पॉइंट सेवन है, ठीक है। तो और आपका ई भी पता ही है zero point six three four, ठीक है। अब यहाँ से आसानी से जो कैल-, ये जो कैलकुलेशन है इसको सॉल्व करेंगे तो फ्रेंड आपका यहाँ से डिग्री ऑफ सेचुरेशन यानी एस की वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी। डिग्री ऑफ सेचुरेशन की वैल्यू कैलकुलेट होने के बाद कितनी आएगी, sixty three point eight percent, ठीक है फ्रेंड। तो देखिए जब आप डिग्री ऑफ सेचुरेशन कैलकुलेट कर लिए, वाइड रेशियो कैलकुलेट कर लिए, दो चीज़ तो आपकी कैलकुलेट हो गई। अब आपको क्या पूछ रहा था, सेचुरेटेड यूनिट वेट यानी गामा सेचुरेशन की वैल्यू पूछ रहा था। तो सेचुरेटेड यूनिट वेट का फॉर्मूला होता है friend G plus E upon one plus E into gamma W, ठीक है। यहाँ पे भी जब देखिए आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा फ्रेंड, जब आपका क्यूबिक सेंटीमीटर आए तो आपको हमेशा गामा डब्लू की वैल्यू हमेशा वन रखनी है, ठीक है फ्रेंड। तो देखिए यहाँ से आप इस फॉर्मूले में जी की वैल्यू आप पुट कर देंगे तो टू पॉइंट सेवन जी की वैल्यू है, वाइड रेशियो की वैल्यू यहाँ पे देखिए ई बराबर zero point six three four आई है, और फिर से यहाँ पे वाइड रेशियो की वैल्यू पुट कर दिया फ्रेंड, और गामा डब्ल्यू की वैल्यू मैंने आपको बता ही दिया कि आप वन हमेशा रखिएगा जब क्यूबिक सेंटीमीटर आएगा तब, ठीक है फ्रेंड। तो देखो यहाँ पे जब आप सारी वैल्यू पुट करोगे तो यहाँ से आपका सेचुरेटेड यूनिट वेट की वैल्यू आ जाएगी two point zero four gram per centimetre cube, ठीक है फ्रेंड। तो देख, देखिए फ्रेंड उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन सारे समझ में आ रहे होंगे। तो फ्रेंड चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है फ्रेंड, ये जितने क्वेश्चन आपके सारे यूनिवर्सिटी में आए हुए क्वेश्चन है, ठीक है फ्रेंड। ये सारे क्वेश्चन मैं आपके क्वांटम सीरीज से उठाया हूँ, तो इसमें कोई वो बात नहीं है फ्रेंड, मैं आपको सारे क्वेश्चन समझाने की बस पूरा प्रयास कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप क्वेश्चन को समझते जाइए एक तरफ से। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, soil sample assume to consist of spherical grains all of same diameter will have maximum void ratio when the grains are arranged in cubical array, find the void ratio and dry unit weight. Take unit weight of grain, uh, 20 kilonewton per metre cube, यानी यहाँ पे आपको गामा की वैल्यू दे रखी है, यूनिट वेट ऑफ ग्रेन यानी कितना दे रखा है, 20 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब दे रखा है। और आपसे क्या पूछ रहा है, वाइड रेशियो और ड्राई यूनिट वेट, यानी कि ई की वैल्यू पूछ रहा है और गामा डी की वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है फ्रेंड। तो देखिए चलिए हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले देख लीजिए फ्रेंड, ये आपका जो एक कोई स्फीयर दे रखा है, इसमें आपके सॉइल के छोटे छोटे पार्टिकल हैं, ठीक है फ्रेंड। तो देखो सबसे पहले आपको समझने की ज़रूरत होगी फ्रेंड, देखो यहाँ पे क्वेश्चन को समझने की कोशिश करिए। एक कोई आपका क्यूब दे रखा है, ठीक है, इसमें आपके छोटे छोटे सॉइल के बहुत सारे पार्टिकल दे रखे हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक एक क्वेश्चन को अपने देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे जब हम पूरे क्यूब, ये जो मैं बता रहा हूँ आपको ना, जो पूरा पार्टिकल उसका जो आपका जो वॉल्यूम होगा, क्यूब का वॉल्यूम आपको पता ही होगा फ्रेंड, घन साइड का क्यूब होता है, ठीक है। यानी कि मान लीजिए इसकी एक साइड आपकी डी है तो तीनों तरफ की जो आपकी वॉल्यूम होगा वो क्या हो जाएगा, डी क्यूब हो जाएगा, ठीक है। और जो आपका स्फीयर यानी कि जो इसमें जो सॉइल के पार्टिकल दे रखे हैं, यहाँ पे डायग्राम बना बनाया आएगा, तो इसमें जो सॉइल के पार्टिकल हैं वो आपके स्फीयर शेप में है। तो स्फीयर का वॉल्यूम हमारा कितना होता है, pi by six D cube, ठीक है। तो यहाँ से देखिए फ्रेंड, ये जो डी क्यूब है हमारा, डी क्यूब समझने की कोशिश करिएगा, जो हमारा डी क्यूब है ये हमारे पूरे होल का है, ठीक है। जो हमारा होल पूरा क्यूब है उसका जो हमारा वॉल्यूम है डी क्यूब है, ठीक है। अगर हम एक स्पीयर का निकालें तो हमारा कितना आ रहा है, pi by six D cube आ रहा है, ठीक है। तो हम यहाँ से आराम से निकाल सकते हैं volume of void. Volume of void का मतलब समझ रहे हैं फ्रेंड, जो हमारी स्पेस बच रहा है, ठीक है। यानी कि एक तो हमारा ये पूरा क्यूब है, इसमें जो सॉइल के पार्टिकल्स हैं इनको हम घटा देंगे पूरे में से, तो हमारा वाइट्स की वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए कुछ नहीं किया है, बस यहाँ पे जो वॉल्यूम ऑफ वाइट कैलकुलेट किया है, जो होल वाला होल वाला वॉल्यूम था क्यूब का, उसमें से स्फीयर के वॉल्यूम को घटा दिया है, ठीक है फ्रेंड। तो यहाँ से आपका वॉल्यूम ऑफ वाइट पता चल गया है, ठीक है। तो वाइड रेशियो का फॉर्मूला आपको पता ही होगा, मैं आपको अपनी पहली वीडियो में बता चुका हूँ। जो वाइड रेशियो होता है हमारा किसका रेशियो होता है, volume of void to volume of solid. तो वॉल्यूम ऑफ वाइड का वैल्यू यहाँ से आपको कैलकुलेट हो गया D cube minus pi D cube upon six. और जो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड यानी कि सॉलिड जो स्पीयर है वो सॉलिड की तरह काम कर रहा है, तो इसका वॉल्यूम हमारा कितना था friend, pi D cube upon six था। तो जब यहाँ से आप कैलकुलेट करेंगे तो देखिए ऊपर से आपका यहाँ से डी क्यूब कॉमन आ जाएगा, तो बचेगा आपका one minus pi by six बचेगा। और नीचे से आप डी क्यूब कॉमन ले लेंगे तो बचेगा क्या आपका पाई बाई सिक्स। यहाँ से D cube D cube cancel हो जाएगा, तो यहाँ ऊपर बचेगा one minus pi by six और नीचे पाई बाई सिक्स। जब इसको आप सॉल्व करेंगे फ्रेंड तो आपका आ जाएगा जीरो पॉइंट नाइन वन। तो ये आपकी हो गई वाइड रेशियो की वैल्यू, ठीक है। ठीक है फ्रेंड, तो देखो जब आपको वाइड रेशियो की वैल्यू आ गई, पता चल गई, तो आप देखिए यहाँ पे स्पेसिफिक ग्रेविटी यानी कि जी की वैल्यू अगर दी रही है तो ठीक ठीक, नहीं तो हम एज्यूम कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जी की वैल्यू 2.65 एज्यूम कर लिया, आप 2.7 भी एज्यूम कर सकते हैं, 2.6 से 2.7 के बीच में एज्यूम कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्पेसिफिक ग्रेविटी की वैल्यू हमारी कितनी 2.65 एज्यूम कर लिया है, ठीक है। और देखिए यूनिट वेट ऑफ वाटर यानी कि गामा डब्लू, देखिए यहाँ पे आप टेन टेन भी रख सकते हैं, नाइन पॉइंट एट एट वन भी रख सकते हैं। आप कंफ्यूज ना हो तो आप 9.81 पे भी कर सकते हैं और 10 पे भी कर सकते हैं, इसमें कंफ्यूजन कोई बात नहीं है। आप 10 पे चाहें तो 10 पे करिए, 9.81 पे चाहें तो 9.81 पे करिए, बस थोड़ा सा यहाँ पे वेरिएशन आएगा फ्रेंड, तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप यहाँ पे डायरेक्टली गामा डब्ल्यू की वैल्यू आप चाहें तो 10 रखिए या 9.81 रख के यहाँ से आप ड्राई यूनिट वेट की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप 10 रख के करते हैं तो यहाँ पे जो आपका हो जाएगा गामा डी इक्वल टू हो जाएगा जी यानी two point six five into ten upon one plus E की वैल्यू हमारी जीरो पॉइंट नाइन वन आई है। तो जब इसको आप सॉल्व करेंगे फ्रेंड तो आपकी जो ड्राई यूनिट वेट है उसकी वैल्यू कैलकुलेट होकर आ जाएगी, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं फ्रेंड। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा a natural soil deposit had bulk unit weight of 18.5 kilonewton per metre cube and water content of 5%. Calculate the amount of water required to be added 5 meter cube of soil uh, raised to the water content of uh, to 14%. Assume the void ratio to remain constant. Also find degree of saturation. और यहाँ पे दे रखा है, आप जी की वैल्यू एज्यूम कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड। तो देखो यहाँ पे आपका यूनिट वेट कितना दे रखा है, 18.5 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब दे रखा है। और देखिए यहाँ पे आपको दो वाटर कंटेंट दे रखा है, एक इनिशियल वाटर कंटेंट दे रखा है, एक फाइनल वाटर कंटेंट दे रखा है। और जो हमारा सॉइल का वॉल्यूम है वो भी दे रखा है आपका कितना, 5 मीटर क्यूब, ठीक है फ्रेंड। और यहाँ पे हमें क्या पूछा है, वॉल्यूम ऑफ वाटर, जो वाटर है उसका वॉल्यूम पूछा और जो हमारी डिग्री ऑफ सेचुरेशन यानी एस की वैल्यू पूछा है। तो चलिए हम क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं फ्रेंड। तो देखो फ्रेंड, हाँ जी देखिए, तो देखिए यहाँ पे आपका यूनिट वेट ऑफ वाटर दे रखा है 18.5 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब, ठीक है। वाटर कंटेंट भी दे रखा है। तो सबसे पहले देखो फ्रेंड, हमें यहाँ पे क्या कैलकुलेट करना होगा, सॉइल का वेट कितना है। तो एक फॉर्मूला मैं आपको बताऊँ, unit weight of unit weight equal to होता है वेट पर यूनिट वॉल्यूम, ठीक है। तो यहाँ से जब हमें यूनिट वेट भी पता है, वॉल्यूम भी पता है, तो वेट हम आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ से वेट इक्वल टू हो जाएगा यूनिट वेट इंटू वॉल्यूम। तो देखो फ्रेंड, यहाँ पे वेट ऑफ सॉयल यहाँ पे हम आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। यूनिट वेट हमारा 18.5 है और वॉल्यूम हमारा 5 है। तो यहाँ से जब हम वेट ऑफ सॉइल कैलकुलेट करेंगे तो हमारी आ जाएगी 92.5 किलो न्यूटन, ठीक है। तो देखो अब वाटर कंटेंट इक्वल टू क्या होता है, वाटर कंटेंट इक्वल टू होता है हमारा weight of water upon weight of solid, ठीक है। अगर आप हमारा थ्री फेज डायग्राम वाला जो हम वीडियो अपना बनाए थे उसको अगर आप देखेंगे तो वहाँ से आपको जो weight of solid equal to total, total weight में से वेट ऑफ वाटर को माइनस किया है, ये आपको क्लियर हो जाएगा फ्रेंड, क्योंकि हमने उस वीडियो में आपको पूरा थ्री फेज डायग्राम बाकायदे समझाया था। तो यहाँ से देखिए, अगर आप थ्री फेज डायग्राम समझते होंगे अच्छे से तो आपको यहाँ पे weight of solid equal to ये डब्लू माइनस डब्लू डब्लू हुआ है, ये आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। ठीक है फ्रेंड, अगर आप हमारी वो वाली वीडियो नहीं देखें तो उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप आसानी से जा करके वहाँ से देख सकते हो। तो देखो यहाँ पे वाटर कंटेंट की वैल्यू आपकी पाँच परसेंट दे रखी थी, ठीक है। पाँच परसेंट को जब आप पॉइंट के टर्म में लिखना चाहेंगे तो हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, जब हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आपका हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फाइव। तो यहाँ पे वाटर कंटेंट की value zero point zero five रख दिया है, ठीक है। और वेट ऑफ वाटर ये हमारा यहाँ से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो देखिए weight of solid equal to weight of total weight minus weight of water हो जाएगा। टोटल वेट हमें सॉइल का हमने कैलकुलेट कर लिया, नाइन्टी टू पॉइंट फाइव आया, यहाँ पे रख दिया, और वेट ऑफ वाटर को ऐसे ही छोड़ दिया। तो यहाँ से अब जब आप इस, इस जो इक्वेशन पूरी दी है इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से वेट ऑफ वाटर आपको निकल गया। वेट ऑफ वाटर हमारा कितना है, four point four zero five kilo newton, ठीक है फ्रेंड। तो देखो यहाँ पे हमें कितना दे रखा था, एक तो इनिशियल वाटर कंटेंट दे रखा था, एक फाइनल वाटर कंटेंट। ये हमने इनिशियल वाटर कंटेंट के लिए निकाल लिया, हमारा four point four zero five आ गया। और देखिए अब हम फाइनल के लिए निकालते, फाइनल हमारा कितना है, चौदह परसेंट है। तो वही सेम काम जो हमने उसमें किया है वही काम हमें इसमें भी करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, weight water content equal to होता है हमारा weight of water upon weight of solid. Weight of solid equal to हो जाएगा whole water, whole weight of water minus weight of water, ठीक है। तो देखो यहाँ से डब्लू माइनस डब्लू डब्लू हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड। वहाँ पे हमने डब्लू डब्लू किया था तो यहाँ पे हमने क्या कर देंगे, डब्लू डब्लू डैश कर देंगे, ताकि जो हमारी दोनों वैल्यू आई है इनिशियल और फाइनल की एक ही उसमें कंफ्यूजन आपको ना हो, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ये डब्लू डब्लू डैश हो गया है यहाँ पर, ठीक है फ्रेंड। अब देखो वाटर कंटेंट वैल्यू कितनी चौदह परसेंट दे रखी थी, अगर आप पॉइंट के टर्म में लिखना चाहेंगे तो हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आपकी आ जाएगी जीरो पॉइंट वन फोर, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जो हमारा डब्लू वाटर कंटेंट की वैल्यू हमने कितनी रख दी, जीरो पॉइंट वन फोर रख दिया। और यहाँ पे वेट ऑफ टोटल वेट हमारा कितना आया था, नाइन्टी टू पॉइंट फाइव आया था। तो यहाँ से आप रख के आसानी से जो हमारा फाइनल वेट ऑफ वाटर है उसको कैलकुलेट कर सकते हो। तो यहाँ से आ जाएगी आपकी eleven point three six kilo newton. तो देखो फ्रेंड ये तो हमारी इनिशियल और फाइनल, इनिशियल हमारी आ गई फोर पॉइंट फोर जीरो फाइव और फाइनल हमारी आ गई इलेवन पॉइंट थ्री सिक्स। तो अब हमें कितना वाटर रिक्वायर्ड होगा, जब हम इनिशियल फाइनल में से इनिशियल को माइनस कर देंगे तो हमारा टोटल वाटर रिक्वायर्ड आ जाएगा। तो देखिए यहाँ इनिशियल फाइनल माइनस इनिशियल कर दिया, फाइनल हमारी इलेवन पॉइंट थ्री सिक्स आई थी और इनिशियल हमारी फोर पॉइंट फोर जीरो फाइव। तो यहाँ से हमें रिक्वायर्ड वाटर की वैल्यू पता चल गई। जब हमें रिक्वायर्ड वाटर की वैल्यू पता चल गई तो हम आसानी से यहाँ से वॉल्यूम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे पूछा भी तो आया आपको फ्रेंड, देखो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा था, वॉल्यूम ऑफ वाटर पूछा था। तो वॉल्यूम ऑफ वाटर देखिए यहाँ पे, यहाँ से आप एक मिनट फ्रेंड, हाँ तो देखो फ्रेंड, यहाँ से जब आप एक फॉर्मूला होता है unit weight of water is equal to होता है weight of water upon volume of water. तो यहाँ से हमें क्या कैलकुलेट करना है, वॉल्यूम ऑफ वाटर ही तो कैलकुलेट करना है। तो वॉल्यूम ऑफ वाटर जब आप कैलकुलेट करेंगे तो volume of water is equal to हो जाएगा वेट ऑफ वाटर यानी W W upon unit weight of water. यहाँ पे यूनिट वेट ऑफ वाटर हमने कितना एज्यूम किया है, ten kilo newton per metre cube. और वेट ऑफ वाटर की वैल्यू आपको पता चली गई है कितनी है, six point nine five five. तो आप आसानी से यहाँ पे वैल्यू रख करके वॉल्यूम ऑफ वाटर की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो। जब आप कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा zero point six nine five five. ठीक है फ्रेंड, अब देखो जब आपको यहाँ पे कैलकुलेट हो गया तो अब आप आसानी से एक तो क्वेश्चन आपका आधा सॉल्व हो गया, वॉल्यूम ऑफ वाटर आपने कैलकुलेट कर लिया। अब आपको क्या कैलकुलेट करना है, डिग्री ऑफ सेचुरेशन की वैल्यू कैलकुलेट करना है। तो डिग्री ऑफ सेचुरेशन की वैल्यू के लिए हमें क्या क्या पता रहना चाहिए, वाइड रेशियो की वैल्यू पता रहना चाहिए, वाटर कंटेंट तो हमें पता ही चली गया है, ठीक है फ्रेंड, और स्पेसिफिक ग्रेविटी हमें दी ही रखी है, तो आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। तो सबसे पहले देखिए वाइड रेशियो की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए हमने शुरू से भी आपको बताया, सबसे पहले आपको ड्राई यूनिट वेट निकालना है। ड्राई यूनिट वेट का फॉर्मूला होता है gamma upon one plus W होता है। यहाँ से आपकी आ गई seventeen point six two kilo newton per metre cube, ठीक है। अब देखिए यहाँ से एक फॉर्मूला होता है ड्राई यूनिट वेट का G gamma W upon one plus E, तो यहाँ से आप आसानी से वाइड रेशियो की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव जीरो फोर आएगी, ठीक है। अब देखिए डिग्री ऑफ सेचुरेशन की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी है, तो देखो फ्रेंड यहाँ पे जो हमारी वाटर कंटेंट हमें कौन सी रखनी है, जो हमारी इनिशियल वाली है, ठीक है, इनिशियल वाटर कंटेंट की वैल्यू यहाँ पे रखनी है, ठीक है। हम इनिशियल वाली क्यों रख रहे हैं फ्रेंड, देखो सबसे पहले जो हमारा क्वेश्चन स्टार्ट हुआ था वो हमारा जो, जो सॉइल है उसमें इनिशियल को ही हम लेके हमेशा चलते हैं, ठीक है। तो आप अगर दो वॉल्यूम दे, सॉरी दो जो वाटर कंटेंट की वैल्यू दे रखी होगी अगर मान लीजिए किसी क्वेश्चन में, तो हमेशा आपको जब degree of saturation of soil निकालने के लिए कहे तो आपको हमेशा इनिशियल वैल्यू ही लेके चलनी है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जब आप इनिशियल वैल्यू लेकर चलेंगे तो यहाँ से आप जो वाटर कंटेंट की वैल्यू हमारी इनिशियल थी वो कितनी थी, पाँच परसेंट थी। तो जब उसको आप पॉइंट के टर्म में कन्वर्ट करना चाहेंगे तो zero point zero zero five हो जाए, जीरो पॉइंट जीरो फाइव हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पे आप डायरेक्टली क्वेश्चन में पुट करेंगे वैल्यू तो यहाँ से आपकी डिग्री ऑफ सेचुरेशन की वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी, ठीक है फ्रेंड। तो देखिए ये तो हो गया आपका ये वाला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, ठीक है फ्रेंड। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा फ्रेंड्स, सारे क्वेश्चन आपके एक ही तरह मिलेंगे, बट आपको बस इतना ही फर्क रहेगा कि आपको फॉर्मूले सारे याद रहने चाहिए, तो आप क्वेश्चन को आराम से सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, soil specimen has a water content of fifteen percent and weight unit weight of twenty five kilo newton per metre cube. If specific gravity of solid is two point seven, determine the dry unit weight, void ratio, degree of saturation. और यहाँ पे दे रखा है गामा डब्ल्यू की वैल्यू आपको कितनी रखनी है, ten kilo newton per metre cube, ठीक है फ्रेंड। देखो यहाँ पे क्या क्या आपको वाटर कंटेंट यानी डब्ल्यू की वैल्यू दे रखा है पंद्रह परसेंट और यूनिट वेट यानी कि वेट यूनिट वेट का मतलब समझते हैं फ्रेंड आप। देखिए यहाँ पे आपकी गामा की भी वैल्यू कितनी दे रखी है, 25 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब दे रखी है। स्पेसिफिक ग्रेविटी यानी जी की वैल्यू कितनी दे रखी है, 2.7 दे रखी है, और गामा डब्ल्यू की भी वैल्यू आपको दे रखी है 10 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब। तो आपको क्या क्या पूछा है यहाँ पे, गामा डी आपको निकालना है यानी dry unit weight of soil, और वाइड रेशियो यानी ई निकालना है, डिग्री ऑफ सेचुरेशन यानी एस निकालना है, इतनी चीज़ें आपको निकालना है। तो ठीक है फ्रेंड, सबसे पहले हम वाइड रेशियो की वाइड रेशियो से शुरुआत करते हैं। वाइड रेशियो निकालने के लिए मैंने आपको पहले ही बता चुका है, एक फॉर्मूला होता है gamma D equal to gamma upon one plus W, ठीक है। यूनिट वेट ऑफ वाटर आपका दे ही रखा पच्चीस kilo newton per metre cube plus और अपॉन वन प्लस यानी वाटर कंटेंट की वैल्यू कितनी पंद्रह परसेंट है, अगर उसको आप पॉइंट के टर्म में रखेंगे तो पंद्रह अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, तो ये आपकी हो जाएगी जीरो पॉइंट वन फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे जीरो पॉइंट वन फाइव रख के हम ड्राई यूनिट वेट ऑफ जो हमारा सॉइल है उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। जब dry unit weight of soil आपका कैलकुलेट हो गया तो आसानी से एक और फॉर्मूला होता है gamma D equal to G gamma W upon one plus E, इससे आप वाइड रेशियो की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। जब वाइड रेशियो की वैल्यू आप यहाँ से कैलकुलेट करोगे तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी फ्रेंड, जीरो पॉइंट टू फोर, ठीक है। यहाँ पे देखिए गामा डब्ल्यू की वैल्यू कितना ten kilo newton per metre cube रखा है, तो यहाँ पे आप आसानी से रख करके वाइड रेशियो की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड। अब देखो हमारा क्या क्या कैलकुलेट हो गया, ड्राई यूनिट वेट कैलकुलेट हो गया, वाइड रेशियो भी कैलकुलेट हो गया। आप डिग्री ऑफ सेचुरेशन भी आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। डिग्री ऑफ सेचुरेशन आप कैसे कैलकुलेट करोगे, एस बराबर डब्ल्यू जी हमारा होता है, ठीक है। यहाँ से एस एस इक्वल टू हो जाएगा डब्ल्यू जी अपॉन ई, ठीक है, डब्ल्यू जी अपॉन ई, जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है। वाटर कंटेंट की वैल्यू आपको जीरो पॉइंट वन फाइव दे रखी है, स्पेसिफिक ग्रेविटी आपको टू पॉइंट सेवन दे रखा है, और वाइड रेशियो आप निकाल ही लिए zero point two five two four, ठीक है। यहाँ से आप डिग्री ऑफ सेचुरेशन की value one point six eight calculate करेंगे तो आ जाएगी, ठीक है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। देखो फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये है, देखिए a soil sample of saturated soil has a water content of 35%, यानी वाटर कंटेंट दे रखा है 35%, बल्क यूनिट वेट यानी गामा की वैल्यू दे रखा है 25 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब। क्या क्या कह रहा है, ड्राई डेंसिटी और यानी कि रोडी आपको पूछ रहा है, ठीक है फ्रेंड, वाइड रेशियो यानी ई पूछ रहा है, specific gravity of solid particle भी पूछ रहा है, what would be the bulk unit weight of the sample at the same void ratio at degree of saturation 60%, ठीक है। यानी कि इसमें बल्क यूनिट वेट भी पूछ रहा है आपका, लेकिन यहाँ पे क्या कर रहा है, जब डिग्री ऑफ सेचुरेशन यानी एस की वैल्यू कितनी दे रखी है, 60% दे रखी है, ठीक है फ्रेंड। तो क्वेश्चन को समझने की कोशिश करिए। सबसे पहले यहाँ पे आपको वाटर कंटेंट 35% दे रखा है, यूनिट वेट ऑफ सॉइल कितना दे रखा है, 25 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब दे रखा है। यहाँ से आपको डिटरमाइन क्या करने के लिए कह रहा है, ड्राई डेंसिटी यानी कि रो डी, वाइड रेशियो यानी E, specific gravity of solid यानी जी, ठीक है। और ये भी पूछ रहा है कि फ्रेंड बल्क यूनिट वेट यानी गामा की वैल्यू हमारी क्या होगी जब हमारा डिग्री ऑफ सेचुरेशन सॉइल में कितना हो, 60% हो, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो देखो फ्रेंड सबसे पहले जो हमारा गिवन डेटा रहता है उसको हम लिखते हैं। तो वाटर कंटेंट 35% दे रखा है और सेचुरेटेड यूनिट वेट यानी गामा, देखिए यहाँ पे ये रखा है ना आपका, बल्क यूनिट वेट यानी 25 किलो वाटर कंटेंट यहाँ पे कितना, देखिए सॉइल सैंपल ऑफ सैचुरेटेड, सैचुरेटेड सॉइल यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है कि सैचुरेटेड सॉइल है, तो यहाँ पे जो यूनिट वेट होगा वो आपका कौन सा होगा, सैचुरेटेड यूनिट वेट होगा, ठीक है। और डिग्री ऑफ सैचुरेशन की वैल्यू वो तो बात की बात है फ्रेंड, 60% दिया है, इस पर आपको यूनिट वेट कैलकुलेट करना है, ठीक है। और जो गामा डब्लू वो हमारी कितनी दे रखी है, 10 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब दे रखी है। आपसे पूछ क्या क्या रहा है, ड्राई डेंसिटी पूछ रहा है, वाइड रेशियो पूछ रहा है, स्पेसिफिक ग्रेविटी, ठीक है। तो सबसे पहले देखो फ्रेंड, सबसे पहले हम क्या कैलकुलेट करते हैं, अपना जो हमारा स्पेसिफिक ग्रेविटी, जो आप सॉइल की स्पेसिफिक ग्रेविटी है उसको कैलकुलेट करते हैं। तो आप फॉर्मूले को ध्यान से देखिए, गामा सैचुरेटेड इक्वल टू यानी सैचुरेटेड यूनिट वेट इक्वल टू होता है G gamma W upon one plus W G bracket में वन प्लस डब्लू। यहाँ पे जो स्मॉल डब्लू क्या वाटर कंटेंट है, सारी वैल्यूज आप पुट करेंगे तो यहाँ से आपका जी की वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी। तो देखो फ्रेंड, देखते जाइए, आपको क्वेश्चन को मैं समझाता हूँ आपको। देखिए जी गामा डब्लू की वैल्यू कितनी है, दे, दे रखी है 10 दे रखी है, और फिर वन प्लस डब्लू की वैल्यू कितनी है, वाटर कंटेंट 35% दे रखा है। यदि आप पॉइंट के टर्म में लिखेंगे तो 100 से डिवाइड करेंगे तो 0.35 आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद वन प्लस डब्लू जी यानी डब्लू जी डब्लू का वैल्यू कितना है, 0.35, और जी आपको कैलकुलेट करना ही है। और गामा सेचुरेटेड कितना दे रखा है, 25 दे ही रखा है। तो जब आप यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे फ्रेंड तो यहाँ से आप जी की वैल्यू आसानी से कैलकुलेशन कैलकुलेट कर सकते हो, क्योंकि फ्रेंड देखो जब क्रॉस मल्टीप्लाई आप करोगे तो क्वेश्चन आपका आराम से सॉल्व हो जाएगा। तो जब आप सॉल्व करके क्वेश्चन कंप्लीटली सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पे आपका जो आ जाएगा, स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ सॉलिड की, सॉइल सॉलिड कितना आ जाएगा, 5.26 आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड। सॉल्व करिएगा, ठीक है। अब देखिए आपको क्या पूछ रहा है, जब आ, अब हमें ये तो हमने निकाल लिया, स्पेसिफिक ग्रेविटी निकाल लिया, वाइड रेशियो हमें निकालना है, ठीक है। वाइड रेशियो के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे बता रहा है आपका सॉइल कैसा है, सेचुरेटेड है। सेचुरेटेड जब सॉइल हमारी सेचुरेटेड रहती है तो डिग्री ऑफ सेचुरेशन की वैल्यू कितनी होती है, 1 होती है। मैं आपको पहले की वीडियो में बता चुका हूँ, ठीक है फ्रेंड। तो देखो यहाँ से जब S equal to W G आपको फार्मूला पता ही है, यहाँ से आपको डब्ल्यू जी यानी वाटर कंटेंट की वैल्यू पता है, जी भी आप निकाल लिए हैं, और एस की वैल्यू आपको कितनी रखनी है, 1 रखनी है। तो यहाँ से वाइड रेशियो भी आप कैलकुलेट कर सकते हो। जब वाइड रेशियो आप कैलकुलेट करोगे तो कितना आ जाएगा, 1.841 आ जाएगा, ठीक है। ई की वैल्यू भी आपकी कैलकुलेट हो गई। अब आपको क्या कह रहा है, ड्राई डेंसिटी यानी ड्राई यूनिट वेट निकालने के लिए कह रहा है। ड्राई यूनिट वेट का फॉर्मूला आपको पता ही होगा friend, gamma D equal to होता है हमारा G gamma W upon one plus E होता है, ठीक है। तो यहाँ से आसानी से आप जब फॉर्मूले में सारी वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ से आपकी ड्राई यूनिट वेट की भी वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी, ठीक है। अब आपको क्या कह रहा था यहाँ पे लास्ट में देखिए, determine the bulk unit weight of soil sample when the degree of saturation 60%, यानी जब आपकी एस की वैल्यू कितनी हो 60%, तो आपको क्या पूछ रहा है, यूनिट वेट ऑफ सॉइल पूछा है। तो आप फॉर्मूले को ध्यान से देखिए फ्रेंड, एक फॉर्मूला होता है हमारा bulk unit weight equal to ये होता है हमारा G plus S C gamma W upon one plus E, ठीक है। तो यहाँ से देखो फ्रेंड, आपको कुछ नहीं करना है, एस के जगह पे बस आपको 0.6 रख देना है, ठीक है। यानी 60% जब 100 से डिवाइड करोगे तो पॉइंट के टर्म में आपका 0.6 आ जाएगा। बाकी सारी वैल्यूज जो हमारी पिछले वाली वैल्यूज आई हैं सारी वैल्यू आप यहाँ पे रखेंगे तो आपका यूनिट वेट निकल के आ जाएगा, ठीक है फ्रेंड। तो उम्मीद करते हैं फ्रेंड आपको अब तक जितने मैंने सारे क्वेश्चन करवाए हैं आपको, तो फ्रेंड आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फ्रेंड। अगर आपको कोई भी किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो मैं आपको अपनी ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा, आप वहां से जाकर के मेरे को मेल कर सकते हो, जिससे मैं आपका डाउट किसी वीडियो में क्लियर कर दूंगा, ठीक है फ्रेंड। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम अपने सेकंड यूनिट के Numeric-, न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर अच्छी लगी होगी फ्रेंड तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अगर वीडियो आपको अच्छी नहीं लगी होगी तो वीडियो को डिसलाइक कर दीजिएगा, ठीक है फ्रेंड। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।